पंजाब नेशनल बैंक का महा घोटाला सामने आने के बाद जहां एक तरफ नीरव मोधी की खोज हो रही है वहीं दूसरी तरफ प्रियंका चोप्रा ने भी नीरव मोधी पर धोका धड़ी का केस ठोक दिया है नीरव की कंपनी की ब्रैंड अमबैस्टर रही प्रियंका चोप्रा ने नीरव पर उनके पैसे नहीं देने का आरोप लगाते हुए मुकदमा दर्श करवाया है निरव के Diamond Company के Brand Ambassador के तौर पर प्रियंका के होर्डिंग्स पूरे मुंबई में लगे हुए है प्रियंका की मा मधुचोपरा ने एक चैनल के साथ बाचीत में कहा कि इस घटना से दूसरे लोगों की तरह वो भी हैरान है उन्होंने कहा कि प्रियंका के साथ भी ठगी की गई है बता दे कि इस वक्त हर किसी की जबान पर यही सवाल है नीरव मोधी कहा हैं वही मीडिया में आ रही खबरों की माने तो नीरव मोधी स्विजरलेंच में हैं और अधिकारियों के संपर्क में हैं NMF News की रपोर्ट